Hello dosto, आप सबका फिर से एक बार एक नए वीडियो में स्वागत है। सो दोस्तों, आज हम DM-espas drop के बारे में फुल जानकारी बताने वाले हैं और इस ड्रॉप को कौन सी कंपनी बनाती है और इस ड्रॉप का एमआरपी कितना है और इस ड्रॉप में कौन कौन से साल्ट मिलाए गए हैं और साथ में ये भी जानेंगे कि इस ड्रॉप को किन किन समस्या में यूज किया जाता है और इस ड्रॉप का डोज क्या है, कितना मात्रा में पिलाना रहता है और इस ड्रॉप को देने से क्या कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। तो भाई ये पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करके अपना प्यार ज़रूर दिखाएं। Hello dosto, मैं dr anup kumar और आप देख रहे हैं drmedicineknowledge channel. तो दोस्तों, हम सबसे पहले बात कर लेते हैं इस दवाई को कौन सी कंपनी बनाती है। तो भाई इसको एजीएस लाइफ केयर कंपनी बनाती है और इसका एमआरपी है लमसम पैंतालीस रुपये निन्यानवे पैसा। चलिए अब आगे जान लेते हैं इसके कॉम्पोजिशन के बारे में। तो भाई इसमें डाइक्लोमिन दस एम जी, सिमेथिकोन चालीस एम जी, डिलो ऑयल zero point zero zero पाँच M L, phenyl oil zero point zero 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 सात एम एल मिला हुआ है और यही इस दवाई का कॉम्पोजिशन होता है। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं इस ड्रॉप के यूज के बारे में। तो भाई इस दवाई को यूज छोटे बच्चों में पेट से संबंधित कोई परेशानी होती है तो उसमें इसका यूज किया जाता है। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कई बच्चे होते हैं उनके पेट में दर्द, ऐंठन और मरोड़ की समस्या देखने को मिलती है। ये जब उनको होता है तो वे धड़ाम से रोना स्टार्ट कर देते हैं, चिल्लाना स्टार्ट कर देते हैं। तो इस समस्या में डॉक्टर द्वारा इस दवाई को दिया जाता है। और इसके अलावा बच्चे के पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनती है और बहुत ज़्यादा पेट फूल जाती है, हवा पास नहीं होता है, तो इस समस्या से बच्चा रोने लगता है, तो इसमें भी इस दवाई को दिया जाता है और बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। अगर किसी बच्चे को पेट में आईबीएस यानी कि इरिटेबल बॉवेल सिंड्रोम की समस्या हो गई है, यानी कि उसके पेट में हमेशा दर्द बना रहता है और इसके अलावा आंतों में सूजन हो जाना और इसके अलावा उनके पेट में कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज की समस्या हो जाती है और पेट कभी-कभी झड़ना भी स्टार्ट हो जाती है, तब जाकर इस ड्रॉप का यूज किया जाता है और इसमें भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। जैसा कि हमने बताया कि अचानक किसी बच्चे को पेट में दर्द या गैस बनने की समस्या हो जाती है तब भी आप इस दवाई को दे सकते हैं और यह बहुत हेल्पफुल ड्रॉप है। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं इस ड्रॉप को बच्चों में कैसे देना चाहिए और कितना डोज देना चाहिए और कितना टाइम तक देना चाहिए। तो दोस्तों, इस दवाई को देने से पहले एक काम करना है, वो काम है पंद्रह मिनट खाना खिलाने से पहले या फिर पंद्रह मिनट ब्रेस्ट फीडिंग कराने से पहले तब जाकर इस ड्रॉप को देना है। बात करें कि कितना मात्रा में देना है, तो दोस्तों जो बच्चे जीरो से लगाकर छः माह तक हैं तो उनको जीरो पॉइंट पाँच एम एल से लगाकर एक एम एल ड्रॉप दिन में तीन बार देना है। और साथ में जिसका एज छः माह से एक साल तक के बीच में है तो उन्हें एक एम एल से लगाकर डेढ़ एम एल दिन में तीन बार देना है। तो भाई इसी तरह से आप इस ड्रॉप को दे सकते हैं, या तो फिर आप किसी अच्छे डॉक्टर से सलाह लेकर दे सकते हैं जो पेडियाट्रिशियन डॉक्टर होते हैं, यानी कि बाल रोग विभाग के डॉक्टर होते हैं। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं इस ड्रॉप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो भाई हम सभी को पता है दवा के फ़ायदे के साथ साथ कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं और इस दवाई का भी कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे कि मिचली आना, उल्टी की समस्या होना, पेट में दर्द या गैस बनना और साथ में डायरिया दस्त की समस्या होना। तो भाई इस ड्रॉप का यही साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर आपको इसमें से किसी प्रकार का कोई भी साइड इफ़ेक्ट होते हैं और वे जल्दी से ठीक नहीं होते हैं तो नज़दीकी किसी डॉक्टर से संपर्क करें जहां फ़ौरन ट्रीटमेंट मिल सके, क्योंकि दोस्तों कोई भी साइड इफ़ेक्ट जानलेवा हो सकती है। तो I hope दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। तो दोस्तों आप लोगों ने DM-espas drop ke fayde aur nuksan के बारे में जाना, तो आप लोगों को यह वीडियो कैसी लगी? अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपके मन में किसी प्रकार के क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।